नमस्कार मित्रों, जैसा कि हम लोग प्रारंभ किए हैं UPHSC, UGC NET, GIC lecturer और LT grade जो शिक्षक होते हैं और pgt history सब्जेक्ट को कि किस प्रकार जो विशेष तौर से जो आपका यूपीएचएससी है, उत्तर प्रदेश उच्चतर शिक्षा आयोग द्वारा जो असिस्टेंट प्रोफेसर की भर्ती कराई जाती है, उससे जो उसका सिलेबस इतिहास का है वह जहाँ से प्रारंभ होता है वहाँ से हम लोग अपनी बात प्रारंभ किए हैं। उसमें सबसे पहले इस्लाम का उदय और इस्लाम का भारत में जो आगमन हो रहा है आक्रमणकारी के रूप में, उससे संबंधित दो पिछले वीडियो में दो टॉपिकों पे बात कर चुके हैं और उसी पे आज तीसरा टॉपिक हम लोगों का है जो है सिंध पर अरबों के आक्रमण का प्रभाव। सिंध पर अरबों के आक्रमण का क्या प्रभाव पड़ा, जो कि अब तक के ऐतिहासिक बुकों में थोड़ा इसे बहुत ही कम स्थान मिला है, लेकिन जो परीक्षा का पैटर्न दिन प्रतिदिन टफ होता जा रहा है उसमें कहीं न कहीं जो तथ्य अब तक छूट गए थे उन तथ्यों से भी प्रश्न बनने की संभावना प्रबल होती जा रही है। तो आइए हम लोग उसके प्रभाव पर बात करें। तो सिंध पर अरबों के आक्रमण का प्रभाव, आप इस बात को अच्छी तरह जान चुके हैं कि भारत में वैदिक व्यवस्था थी, वैदिक काल में वेदों की सत्ता थी, उसके बाद बौद्ध दर्शन आया और उसके बाद जो ये इस्लाम का आगमन हो रहा है, यह एक नई व्यवस्था है, नया धर्म है जो धार्मिक कट्टरता का स्वरूप लिए हुए है। तो ऐसे लोगों का जब भारत पर आगमन हो रहा है, भारत के सिंध पर आक्रमण हो रहा है, तो क्या प्रभाव पड़ रहा है, इस पे हम लोग बात करेंगे। तो सबसे पहला बात है कि जब अरबी आक्रमणकारी भारत के सिंध पर आक्रमण किए और सिंध के राजा दाहिर को पराजित किए और उनका सिंध से बाहर निकलने के प्रयास को, सिंध से और भारत के प्रदेशों को जीतने के प्रयास को गुर्जर प्रतिहार शासक और कश्मीर के शासक ललितादित्य ने इन्हें रोक देता है। उसके बाद भी इनका जो यूरोप और अफ्रीका का व्यापार था उस पर अरबों का एकाधिकार था समुद्री व्यापार पे। उस व्यापार का जब भारत के लोगों से संपर्क हुआ तो भारत के जो व्यापारी थे वे भारतीय व्यापारियों का यूरोप एवं अफ्रीका से संपर्क हुआ, यानी जो भारतीय व्यापारी थे वे अब अरबों के साथ यूरोप और अफ्रीका तक पहुंचना प्रारंभ किए। यह पहला प्रभाव था। और यहाँ से पूछा जा सकता है कि भारतीय व्यापारियों का यूरोप एवं अफ्रीका से व्यापारिक संबंध किस प्रकार मध्यकाल में स्थापित हुए, तो वह अरबों के माध्यम से। और जो प्रभाव पड़ा मल मनक, बजीगर, सिंदबाद विद्वानों का बगदाद गमन, यानी जो भारतीय विद्वान थे मल, मनक, बजीगर, सिंदबाद, ये विद्वान बगदाद तक पहुँचे। अरबों का जो केंद्र था बगदाद, वहाँ तक पहुँचे। तो वहाँ से प्रश्न बन सकता है कि चाहे मल से, चाहे मनक से, बाजीगर से, सिंदबाद कि यह क्या थे, तो भारतीय विद्वान थे। इन लोगों का संबंध बगदाद तक ये गए, बगदाद में इन्हें महत्वपूर्ण स्थान मिला। तो इन नामों को आप याद कर लीजिएगा, मल, मनक, बजीगर और सिंदबाद भारतीय विद्वान जो बगदाद तक गए। और इसके अलावा धन नामक चिकित्सक एक था, जो धन नामक चिकित्सक था वह बगदाद का मुख्य चिकित्सा अधिकारी नियुक्त हुआ। यानी कि यह महत्वपूर्ण प्रश्न बन सकता है कि कौन चिकित्सक जो बगदाद के मुख्य चिकित्सा अधिकारी पद को सुशोभित किया, तो वह उसका क्या नाम था, तो वह धन था, उसका नाम धन था। तो आप इसे याद रखिएगा, यहाँ से भी प्रश्न बनने की संभावना है। अगला प्रभाव है मनक। मनक भी जो था वो भी चिकित्सक ही था और मनक ने तत्कालीन खलीफा हारून का इलाज किया। यानी ये भी प्रश्न बन सकता है कि खलीफा हारून का इलाज किस भारतीय चिकित्सक ने किया, तो मनक ने किया, यह प्रभाव था। और भारतीय अंक पद्धति जैसे वर्गमूल, घनमूल, शून्य, दशमलव आदि से अरबों का परिचय हुआ। यानी कि जो भारतीय अंक पद्धति थी, जो कि अपने आप में बहुत ही योग्य और उच्च कोटि का जो भारतीय गणित था, अंक गणितीय था, उसमें वर्गमूल, घनमूल, शून्य और दशमलव आदि से अरबों का परिचय हुआ भारत आगमन के फलस्वरूप, जिसे इस भारतीय जो गणित के जो ज्ञान था इसे अरबों ने हिंदसा कहा। अरबों ने इसे, जैसे प्रश्न बन सकता है कि भारतीय अंक पद्धति के ज्ञान को अरबों ने क्या नाम दिया, तो उन्होंने नाम दिया हिंदसा। हिंदसा कहा, हिंदसा यानी भारतीय अंकगणितीय ज्ञान। और अरब ज्योतिष, जो अरब ज्योतिषी एक था, अरब जैसे भारत का बगदाद में अरबों के यहाँ अंकगणितीय और यहाँ के ज्ञान विज्ञान का वहाँ पे प्रचार हुआ, उसी प्रकार से अरब का चिकित्सक जिसका ज्योतिषी था, अरब का ज्योतिषी था जिसका नाम था अबू मासर, अबू मासर ने बनारस आया और यहाँ पे ज्योतिष पे बहुत अधिक कार्य किया। तो यहाँ पूछा जा सकता है कि अरब का कौन ज्योतिषी बनारस आया था, तो उसका नाम था अबू मासर। इस ऐसा विवरण कहाँ से प्राप्त होता है, तो अमीर खुसरो के द्वारा, अमीर खुसरो के जो किताबें हैं, जो इनके ग्रंथ हैं, उनसे पता चलता है कि अरब ज्योतिषी अबू मासर बनारस आया था। तो यहाँ से भी प्रश्न बन सकता है कि अबू मासर ज्योतिषी जो बनारस आया था, इसका उल्लेख कहाँ मिलता है, तो अमीर खुसरो के ग्रंथों में मिलता है। और अगला जो प्रभाव है वह है अल ख्वारिज्मी ये नाम है, देखिए उनका नाम थोड़ा टिपिकल होता है। अल ख्वारिज्मी ने भारतीय दशमलव को अरब में लोकप्रिय किया, लोकप्रिय बनाया। यहाँ से प्रश्न बन सकता है कि किसने भारतीय दशमलव को अरब में लोकप्रिय बनाया, तो उसका नाम था अल ख्वारिज्मी। तो यहाँ से भी प्रश्न पूछा जा सकता है। अगला है पंचतंत्र, जो विष्णु शर्मा द्वारा रचित है, बहुत ही नीति शास्त्र की बहुत ही प्रसिद्ध पुस्तक पंचतंत्र है विष्णु शर्मा द्वारा रचित। इसका अरबी में अनुवाद इब्न अल मुकफ्फा ने कलील व दिमन्ना नाम से किया। यहाँ भी प्रश्न पूछा जा सकता है कि पंचतंत्र का अरबी में अनुवाद, जो अरबी में अनुवाद किसने किया, तो पंचतंत्र का अरबी में अनुवाद इब्न अल मुकफ्फा ने किस नाम से किया, तो कलील व दिमन्ना नाम से किया। यहाँ से भी प्रश्न बन सकता है। और आगे ब्रह्म सिद्धांत, जो ब्रह्मगुप्त द्वारा रचित पुस्तक थी, ब्रह्म सिद्धांत व खंड खांडयक, यह दोनों प्रसिद्ध रचना ब्रह्मगुप्त की है। तो ब्रह्म सिद्धांत व खंड खांडयक का अरबी भाषा में अनुवाद अल हजारी एवं इब्राहिम पिजरी ने किया। तो यहाँ से भी प्रश्न पूछा जा सकता है कि पंचतंत्र का अरबी में अनुवाद किसने किया, इब्न अल मुकफ्फा। किस नाम से किया, कलील व दिमन्ना नाम से किया। और ब्रह्मगुप्त की पुस्तक ब्रह्म सिद्धांत व खंड खांडयक का अरबी में अनुवाद किसने किया, तो अल हजारी एवं इब्राहिम पिजरी ने किया। और इसके अतिरिक्त एक और महत्वपूर्ण तथ्य है कि 50 वर्षों तक बगदाद का प्रधानमंत्री वर्म किस परिवार बौद्ध मतावलंबी था, यानी कि 50 वर्षों तक बगदाद का जो प्रधानमंत्री रहा, इस्लामिक प्रधानमंत्री रहा, उसका जो वो किस परिवार से था, तो वह वर्म किस परिवार से था, और जो वर्म किस परिवार था वह भारतीय जो बौद्ध दर्शन था, बौद्ध धर्म था, वह बौद्ध मतावलंबी था। तो यहाँ से जो सिंध पर अरबों के आक्रमण का जो प्रभाव था, वह प्रभाव जो मुख्य मुख्य तथ्य थे, फैक्ट थे, वो आपके सामने है। यहाँ से प्रश्न बन सकता है, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लें और अपनी तैयारी करें। इसके बाद हम लोग फिर इससे अगले टॉपिक, टॉपिक बाय टॉपिक ही हम लोग चलेंगे कि कोई भी तथ्य हम लोगों से न छूट पाए, तो वहाँ पे उसमें अगले टॉपिक में अगले वीडियो के साथ मिलेंगे। यदि आपको हमारी जानकारी और ये तथ्य पसंद आ रहे हैं तो आप वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें। तो फिर अगले टॉपिक में अगले वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए नमस्कार।